कैसा यह इश्क है, अजब सा रिस्क है। जी हाँ, इस पंक्तियों को चरितार्थ करती हुई nagpur के जरिपटका पुलिस स्टेशन अंतर्गत एक घटना घटित हुई है, जिसमें 16 वर्षीय नाबालिग लड़की ने अपने परिवार वालों के खिलाफ जाकर बॉयफ्रेंड संग फरार हो गई। इतना ही नहीं तो अपनी मां के ऊपर ब्लैक मैजिक करने का आरोप भी इस नाबालिग लड़की ने चिट्ठी में लिखकर छोड़ा है, जिसके आधार पर जरिपटका पुलिस इस मामले की तहकीकात कर रही है और फरार लड़की और उसके बॉयफ्रेंड को ढूंढने की कोशिश की जा रही है।
कैसा ये इश्क है, अजब सा रिस्क है। जी हाँ, अपनी प्रेम कहानी में अजब सा रिस्क लेते हुए इस पंक्तियों को चरितार्थ करती nagpur के जरिपटका पुलिस स्टेशन अंतर्गत एक घटना घटित हुई है, जिसमें एक 16 वर्षीय नाबालिग लड़की ने अपने परिवार वालों के खिलाफ जाकर बॉयफ्रेंड संग फरार हो गई। इतना ही नहीं तो अपनी मां के ऊपर ब्लैक मैजिक करने का आरोप भी इस नाबालिग लड़की ने चिट्ठी में लिखकर छोड़ा है, जिसके आधार पर जरिपटका पुलिस इस मामले की तहकीकात कर रही है और फरार लड़की और उसके बॉयफ्रेंड को ढूंढने की कोशिश की जा रही है। दरअसल इस लड़की ने भागने से पहले अपनी मां को, जो कि एक चाय की दुकान चलाती थी, उसे घर बुलाया और घर बुलाकर उसे काफी भला बुरा कहा। लड़की ने अपनी मां पर इल्जाम लगाते हुए कहा कि तुमने मेरे बॉयफ्रेंड पर काला जादू किया है और ऐसा आरोप लगाते हुए वह लड़की अपने बॉयफ्रेंड संग घर से रफू चक्कर हो गई।
जरिपटका पुलिस स्टेशन हद्दीतील मार्टिन नगर येथील सोळा वर्षे पीडिता हीस आरोपी शुभम मेश्राम वय बावीस वर्षे राहणार लालगंज पोस्ट शांतीनगर याने फूस लावून त्याला लालच देऊन त्याला पळवून नेले असल्याबाबतची पीडितेच्या आईच्या तक्रारीने जरिपटका पुलिस स्टेशन येथे भारतीय दंडविधान कलम तीनशे त्रेसष्ट अंतर्गत आरोपी विरुद्ध गुन्हा दाखल करण्यात आलेला आहे. आरोपीचा आणि पीडितेचा जरिपटका पोलीस स्टेशनकडून अद्याप शोध सुरू आहे. पी-, यातील पीडितेने तिच्या आईस तू मेरे ऊपर काला जादू कर रही है असं म्हणल्याने, अ, तक्रारदाराने तक्रारीमध्ये तसे नमूद करून दिलेले आहे.
आपको बता दें कि 5 महीने पहले ही शांतिनगर पुलिस स्टेशन की हद में रहने वाले एक 22 वर्षीय युवक के साथ उसकी मुलाकात हुई। ये मुलाकात बाद में प्रेम संबंध में तब्दील हो गई और महज 5 महीने की मुलाकात में ही लड़की ने अपने परिवार को ही अपना दुश्मन मान लिया। जाते वक्त उसने चिट्ठी पर साफ तौर पर लिख दिया कि मैं अपनी मर्जी से घर छोड़कर जा रही हूँ, यदि मुझे ढूंढने का प्रयत्न किया तो मैं अपने आप को खत्म कर दूंगी। चिट्ठी के बाद जरिपटका पुलिस स्टेशन से संपर्क किया गया। फिलहाल जरिपटका पुलिस इस मामले में जांच कर रही है। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।